नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं ROR और RBMS दोनों ही टीमों के बीच खेले जाने वाले दिन के t10 मुकाबले को। तो दोस्तों, टीम के कॉम्बिनेशन को सेट करने से पहले बात करते हैं दोनों ही टीमों के अब तक के टूर्नामेंट सफर के बारे में। सबसे पहले यदि बात करें ROR टीम के बारे में तो टूर्नामेंट में छः मुकाबले खेले हैं और छः के छः मुकाबलों में इन्होंने जीत दर्ज की है। वहीं RBMS ने छः मुकाबले खेले हैं, चार मुकाबलों में जीत दर्ज की है और दो मुकाबलों में इन्हें हार मिली है। यही कारण है कि दोनों ही टीमें अब तक दोस्तों पहले और दूसरे नंबर पर टेबल रैंकिंग में बनी हुई हैं। यूं तो दोस्तों दोनों ही टीमों के हर डिपार्टमेंट शानदार परफॉर्मेंस कर रहा है, लेकिन यदि बात करें दोनों ही टीमों के batting order के बारे में तो सबसे पहले यदि RBMS के batting order को देखें तो इनके जो टॉप फोर के बल्लेबाज हैं लगातार अपनी सेम पोजीशन पर आ रहे हैं, यानी इनके टॉप फोर बल्लेबाज किसी प्रकार का फेरबदल अपने batting order में नहीं कर रहे हैं। लेकिन यदि बात करें ROR के बारे में तो इनके ओपनर्स को छोड़ दें दोस्तों तो तीन, चार, पाँच और छः नंबर के बल्लेबाज अपने batting order में चेंजेस करते हैं। दोस्तों ऐसे में batting order चेंजेस होने के बाद जो बल्लेबाज ऊपर बल्लेबाजी करने आता है वो स्कोर भी कर कर दे रहा है। तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट ROR टीम के batting order को समझना है, क्योंकि दोस्तों हमारे टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज यदि हम टीम में शामिल करते हैं और दोस्तों ऐसे में उन्हें पूरा मौका नहीं मिलता तो ऐसे में हमें नुकसान हो सकता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले अपन बात करते हैं दोनों ही टीमों से जुड़े हुए वेन्यू के बारे में। तो रोम क्रिकेट ग्राउंड यानी रोम में सारे मुकाबले खेले जा रहे हैं और आज का मुकाबला भी यहीं पर खेला जाएगा। पिच की बात करें तो एकदम बैलेंसिंग विकेट आपको दिखने वाला है, क्योंकि ये एक आर्टिफिशियल विकेट होता है, मैट के ऊपर सारे मुकाबले कराए जाते हैं। तो ऐसे में दोस्तों टॉस का प्रभाव दोनों ही इनिंगों में नहीं पड़ता है, यानी दोनों ही इनिंगों में पिच एकदम समान रहती है। टूर्नामेंट में अभी तक सोलह मुकाबले खेले जा चुके हैं। पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने दस मुकाबले और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने छह मुकाबले जीते हैं। हालांकि टॉस का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, लेकिन आंकड़ों की माने तो टॉस जीतने वाला कप्तान पहले बल्लेबाजी का फैसला यहाँ पर लेने वाला है। ऐसे में एवरेज स्कोर की बात करें तो नब्बे से लेकर एक सौ दस के बीच में ही आज का मुकाबला होने वाला है, क्योंकि दोस्तों दोनों ही टीमें शानदार हैं और दोस्तों क्लोज मुकाबला ये होने वाला है। लेकिन दोस्तों बात करें तो हेड टू हेड मुकाबले में पिछले दो साल में दोनों ही टीमें दो बार आमने सामने हुई हैं और RBMS ने इन दोनों मुकाबलों को जीते हैं। हालांकि ROR दोस्तों इस सीजन में अभी तक अनबीटन रही है, लेकिन फिर भी दोस्तों हेड टू हेड मुकाबलों में देखें तो दो मुकाबले RBMS ने जीते हैं, मतलब आज का मुकाबला काफ़ी क्लोज रहने वाला है। दोस्तों इंपॉर्टेंट सेक्शन जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं, दोस्तों ROR के पिछले जो मुकाबले हैं छः के छः मुकाबले में जीते हैं, तो इनके स्कोर पर जब अपन नजर डाल लेते हैं। सबसे पहले यदि बात करें दोस्तों पहले मुकाबले में इन्होंने छियासी रन चेज किए हैं मात्र दो विकेट के नुकसान पर। इसके बाद दोस्तों पहले बल्लेबाजी की और एक सौ दस रन बनाए हैं चार विकेट के नुकसान पर। इसके बाद फिर आप देख सकते हैं पैंसठ रन बनाए हैं दोस्तों जीरो विकेट के नुकसान पर। और इसके अलावा दोस्तों बाद में बाकी हर मुकाबले में इन्होंने चेस किया है और लगातार स्कोर अच्छा कर रहे हैं। यानी देखा जाए दोस्तों तो पहले और बाद में दोनों ही प्रकार कभी भी ये बैटिंग कर लें, ये टीम आपको शानदार परफॉर्मेंस कर कर देने वाली है। और सामने वाले टीम की भी लगभग दोस्तों काफ़ी विकेट ये टीम गिरा देती है। लेकिन यदि बात करें RBMS के बारे में, तो जब ये पहले बल्लेबाजी करने आती है दोस्तों तो काफ़ी बड़ा स्कोर खड़ा करती है। जैसे आप देख सकते हैं पहले मुकाबले में 144 रन, इसके बाद 143, 100, 125 रन और 111 रन, यानी आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी बड़े बड़े स्कोर ये टीम खड़े कर रही है। तो इसका मतलब टॉस हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है और टॉस के हिसाब से ही हम अपनी टीम तैयार कर कर चलने वाले हैं। दोस्तों फाइनल अपडेट और फाइनल टीम हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करा देंगे। यदि आप TELEGRAM CHANNEL से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ जाएंगे। वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर पहली बार विजिट हुए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हमारा सबसे ज़्यादा फोकस t10 cricket पर रहता है। अब वीडियो को दोस्तों अंत तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। और दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, कमेंट कर जरूर बताइएगा आपको हमारा वीडियो कैसा लगा है। तो शुरुआत करते हैं, सबसे पहले बात करेंगे रॉयल रोमा के बारे में। दोस्तों मुबारक हुसैन और मुनीब नियाजी, दोस्तों दोनों ही बल्लेबाज टीम के लिए लगातार ओपनिंग कर रहे हैं और ऐसे में दोनों ही बल्लेबाज टीम के लिए रन भी कर रहे हैं। दोस्तों देख सकते हैं मोहम्मद हुसैन विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको देखेंगे तो शानदार पिक ये रहने वाले हैं और स्कोर दो मुकाबले में जीरो जीरो रहे हैं, यानी पहली पहली बॉल पर यदि ये आउट नहीं होते हैं इसके बाद बड़ा स्कोर कर रहे हैं। दोस्तों लगातार काफ़ी बड़े बड़े स्कोर इन्होंने किए हैं। इसके अलावा मुनीब नियाजी के बारे में बात करें तो पिछले ही मुकाबले में 50 इन्होंने किया है, उसके पहले भी लगभग एवरेज स्कोर थोड़ा थोड़ा कर रहे हैं। दोस्तों इस इससे पहले यदि आप बात करेंगे तो 24 मुकाबले में 32 ओवर इस टूर्नामेंट से पहले फेंक चुके हैं, 14 विकेट टीम के लिए निकाले हैं। तो हो सकता है आने वाले मैचों में ये आपको बॉलिंग भी करते हुए देखें, यानी यहाँ से बात करें तो दोनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। अब बात करें दोस्तों तनुषा देवपुरा के बारे में, तो दोस्तों शुरुआत में मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन पिछले दोनों मुकाबलों में नंबर तीन पर इन्होंने बल्लेबाजी की और ऐसा करते हुए रन बनाए हैं चौदह और चार। हालांकि रन ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी दोस्तों नंबर तीन पर बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो ऐसे में ये प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और दोस्तों ग्रैंड लीग के हिसाब से देखें तो आप इन्हें कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। ग्रैंड लीग की दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है। बॉलिंग लगातार कर रहे हैं, विकेट भी निकाल रहे हैं, यानी इंपॉर्टेंट पिक तो है, लेकिन दोस्तों ग्रैंड लीग के हिसाब से आप डिफरेंट पिक के तौर पर इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। अब बात करें गगनदीप सिंह के बारे में, तो शुरुआती दो मुकाबलों में टीम के लिए इन्होंने ओपन किया था, क्योंकि दोस्तों वहां पर नियाजी नहीं खेल रहे थे। आप देख सकते हैं नियाजी पहले दो मुकाबले नहीं खेले हैं, तो ऐसे में गगनदीप सिंह ने यहाँ पर ओपन किया था, लेकिन पिछले दो मुकाबलों में नंबर चार पर बल्लेबाजी कर रहे हैं और हालांकि रन नहीं बनाए हैं, लेकिन बॉलिंग आप देख सकते हैं दोस्तों तीन मुकाबले में शानदार बॉलिंग इन्होंने की है और अभी तक सात विकेट पिछले तीन मुकाबलों में निकाले हैं, दो ओवर ये कंप्लीट कर रहे हैं। यानी देखा जाए दोस्तों तो शानदार पिक ये रहने वाले हैं, यानी ऊपर से चारों प्लेयर अभी तक हम पिक कर कर चल रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों मुख्तियार सिंह लगातार नंबर पाँच पर बल्लेबाजी ये आपको करते हुए देखने वाले हैं, क्योंकि पिछले तीन मुकाबलों में नंबर पाँच पर कर रहे हैं। शुरुआत में नंबर तीन पर बैटिंग की, यानी तीन चार पाँच पर ये कभी भी बैटिंग करने आ सकते हैं। स्कोर की बात करें तो पाँचवें नंबर पर बैटिंग करते हुए सत्ताईस रन बनाए हैं, इसके पहले अट्ठाईस रन बनाए हैं और दो ओवर कंप्लीट कर रहे हैं, विकेट भी निकाल रहे हैं, इसलिए ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है। अब बात करें राजविंदर सिंह के बारे में, तो शुरुआत में दोस्तों नंबर चार पर ये बैटिंग कर रहे थे, लेकिन अब नंबर दोस्तों पाँच छः यानी पाँच छः के नीचे बैटिंग करने आ रहे हैं, तो ऐसे में बल्लेबाजी के हिसाब से तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बॉलिंग के हिसाब से आप देखें तो पिछले तीनों मुकाबलों में दो दो ओवर फेंके हैं और दो दो विकेट निकालकर टीम के लिए दिए हैं। इंपॉर्टेंट पिक दोस्तों ये भी रहने वाला है। अब बात करेंगे दोस्तों शादाम गुल जदरान के बारे में, तो दोस्तों देख सकते हैं इनके विकेट थोड़े कम हैं, दो ओवर कंप्लीट कर तो रहे हैं, लेकिन एक पे लास्ट मुकाबले में एक ओवर फेंका है और पहले मुकाबले में भी एक ओवर फेंका है, यानी थोड़ा बहुत यदि आप रिस्क चाहते हैं तो इस प्लेयर को आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं, क्योंकि आज दोनों ही टीमों में शानदार पिक हमें देखने को मिलने वाले हैं, यानी ये मुकाबला ग्रैंड लीग के हिसाब से शानदार मुकाबला आज रहने वाला है। उमर शहजाद दोस्तों प्लेइंग मिलती है तो निश्चित तौर पर आपको इन्हें अपनी टीम में शामिल करना है, क्योंकि चार मुकाबले खेले हैं और चारों मुकाबलों में दोस्तों विकेट निकालकर टीम के लिए दिए हैं। बाकी आने वाले प्लेयरों में कोई भी ऐसा प्लेयर नहीं है जिन्हें हम अपनी टीम में शामिल करने वाले हैं। दोस्तों बेंच स्ट्रेंथ यदि कोई टीम में शामिल होता है तो इसकी जानकारी हम TELEGRAM CHANNEL पर आपके साथ शेयर कर देंगे। अब बात करें दोस्तों RBMS team के बारे में, तो इस टीम में सबसे खास बात यह है कि दोस्तों ये अपना batting order चेंज नहीं करती है। खासतौर पर शुरुआत के जो चार बल्लेबाज हैं उनमें batting order चेंज नहीं होता है और टी टेन क्रिकेट में टॉप फोर बल्लेबाजों का ही खेल होता है। अब बात करें दोस्तों शरीफ रैयान के बारे में, तो लगातार ओपन कर रहे हैं, इनके साथ आते हैं अनिक अहमद। दोस्तों लगातार ओपन कर रहे हैं और स्कोर भी दोनों प्लेयर कर रहे हैं, ऐसे में दोनों ही प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। शरीफ रैयान ने पहले मुकाबले में सत्तावन, इसके बाद पच्चीस और दोस्तों इसके बाद चौबीस रन की पारी खेली है। हालांकि पिछले दो मुकाबलों में स्कोर नहीं है, लेकिन पिछले दोनों मुकाबलों में दो दो ओवर कवर किए हैं और दोस्तों एक मुकाबले में दो विकेट भी टीम के लिए निकाले हैं। यानी बल्लेबाजी में यदि अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करते तो ये बॉलिंग में परफॉर्मेंस कर कर जा रहे हैं, इसलिए शानदार पिक ये हमारे लिए रहने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों अनिक अहमद की बात करें तो इकतीस, चौंतीस, जीरो, नौ, सतहत्तर, चालीस और उनचालीस दोस्तों बड़े बड़े स्कोर इन्होंने खड़े किए हैं दोस्तों। लेकिन देखा जाए आप थोड़ा रिस्क चाहते हैं तो आप इस प्लेयर को ड्रॉप करें, क्योंकि अभी तक इन्होंने अच्छी गेंदबाजी का सामना नहीं किया है। दोस्तों आज का मुकाबला शानदार है और अच्छी गेंदबाजी होने वाली है, यानी ग्रैंड लीग के हिसाब से बोल रहे हैं आप इनको ड्रॉप कर कर चल सकते हैं, लेकिन हेड टू हेड में आप ये रिस्क नहीं ले सकते हैं। अब बात करें मोहसिन अहमद के बारे में, तो दोस्तों शुरुआत में नाइन्टी थ्री का स्कोर इन्होंने किया है, इसके पहले सैंतालीस का स्कोर ये कर चुके हैं। हालांकि पिछले दो, दोनों मुकाबलों में स्कोर नहीं है, लेकिन दोनों मुकाबलों में बॉलिंग भी की है। तो ऐसे में देखा जाए दोस्तों तो अभी के लिए हम इसे ऑप्शन पर रखते हैं, यानी देखते हैं इनसे अच्छे प्लेयर आगे मिलेंगे तो उन्हें ही टीम में शामिल करेंगे, बाकी दोस्तों इनको ड्रॉप कर कर हम चल सकते हैं। राजीव अहमद की बात करें तो दोस्तों इस प्लेयर को आप ड्रॉप कर कर जरूर चलिएगा, क्योंकि देख सकते हैं एक ओवर यहाँ फेंका है और एक ओवर लास्ट मुकाबले में फेंका है, यानी बॉलिंग तो इतनी अच्छी नहीं कर रहे हैं, यानी पूरे स्पेल अपने खत्म नहीं कर रहे हैं। और रन की बात करें तो सोलह, ग्यारह, बारह, उन्नीस का स्कोर कर रहे हैं, तो इस प्लेयर को आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं, यानी हेड टू हेड के हिसाब से इस पर आप रिस्क ले सकते हैं। और ग्रैंड लीग में देखें ज़्यादा टीम बनाते हैं तो वहाँ पर आप इन्हें लेकर चल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों विकेट कीपर को हम यहाँ पर छोड़कर चलने वाले हैं, क्योंकि सामने वाली टीम का विकेट कीपर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, तो उन्हें ही हम अपनी टीम में शामिल कर कर चलेंगे। अब बात करें रिफात जनरल के बारे में, तो इस प्लेयर को भी आप ड्रॉप करें, क्योंकि कोई खास परफॉर्मेंस अभी तक इनका नहीं रहा है। बिलाल हुसैन की बात करें तो पिछले दोनों मुकाबलों में टीम ने इनको नहीं खिलाया है, लेकिन इसके पहले यदि बात करोगे तो चार मुकाबलों में दो दो ओवर कंप्लीट किए हैं और चार विकेट टीम के लिए निकाले हैं, यानी इस टीम से दोस्तों ये बॉलिंग करने वाले हैं और विकेट टेकर ये बॉलर रहे हैं। इसके अलावा बात करें दोस्तों अपन रिफात इस्लाम के बारे में तो इंपॉर्टेंट पिक है दोस्तों, आपको टीम में शामिल करना है क्योंकि लगातार टीम के लिए विकेट निकाल रहे हैं। सिर्फ एक ही मुकाबला ऐसा रहा है जिसमें विकेट नहीं मिला है, बाकी हर मुकाबले में सिंगल सिंगल विकेट निकाला है और लास्ट मुकाबले में तीन विकेट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए हैं। इंपॉर्टेंट पिक दोस्तों होने वाले हैं। अली अब्बास दोस्तों ये ग्रैंड लीग का प्लेयर है, यानी देखा जाए तो आपको कंटिन्यूसली ये विकेट निकाल कर नहीं देगा, लेकिन ग्रैंड लीग में आप इसलिए लीजिएगा क्योंकि दोस्तों ये पिक ऐसा है जो आपको तीन से चार विकेट गुच्छों में निकाल कर दे सकता है, इसलिए आप इन्हें ग्रैंड लीग में पिक करिएगा और हेड टू हेड टीम में आप ड्रॉप कर कर इसे चल सकते हैं। बाकी दोस्तों आगे चलते हैं और बात करते हैं एम सिद्दीकी के बारे में। तो पिछले मुकाबले में टीम ने इनको ड्रॉप किया है, इसके पहले वाले मुकाबले को छोड़ दें और दोस्तों पहले मुकाबले को छोड़ दें तो बचे हुए बीच के तीनों मुकाबलों में तीन तीन विकेट टीम के लिए निकाले हैं, यानी ग्रैंड लीग में आप इस प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। टीम में प्लेइंग मिलेगी तो निश्चित तौर पर दोस्तों हम टीम में शामिल करने वाले हैं। बाकी दोस्तों आगे से जो प्लेयर हैं दोस्तों इनमें से कोई हम टीम में सेलेक्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन यदि कोई खेलता है प्लेइंग मिलती है तो इसकी जानकारी TELEGRAM CHANNEL पर देने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों डिफरेंट पिक का काम इन प्लेयरों में से कोई एक कर सकता है। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको हमारी मेहनत कैसी लगी है। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।